जेशी क्रेश्रेना कैसे हो आप सब लोग? I hope you are all doing well. आज हम बनाएंगे authentic falafel recipe और उसके साथ उसकी दो dip भी बनाएंगे. इसके साथ ही मैं शेयर करूँगी आपके साथ कुछ tips, tricks और secrets. है ना बिल्कुल perfect falafel? तो आएए इसके लिए पहले हम चटनी बना ले. spicy dip बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सुखी हुई लाल मिर्च को एक घंटे के लिए गरम पानी में सोख किया था. यहाँ पर पानी उतना ही यूज़ करें जितनी मिर्ची को भिगोने के लिए जरूरत है. फिर एड़ करेंगे तिन लेसुन की कल्या और दो चमर शुगर. और फिर इसमें एड़ करेंगे दो निबू का जियूस. यह चटनी बहुत ही इजीली और जल्दी बन जाती है. आप इसे किसी के भी साथ खा सकते हो. और यह फ्रीज में चार से पाच दिनों के लिए बहुत ही अच्छी रहेगी. यहाँ पर हमारी फलाफल का एक डिप प्रेडी हो गया. अब हम दूसरा डिप बनाएंगे. उसके लिए हैं बॉल में हम फ्रेश योगर्ट लेंगे. यानि की ताजा दही. आप यहाँ पर ग्रिक योगर्ट का भी यूज़ कर सकते हो. ध्यान रखना दही खटी नहीं होनी चाहिए. यहाँ पर मैंने तीन कडची दही लिया है. अब उसमें डालेंगे तहीनी. तहीनी को मैंने स्टोर से लाया है. यह बस एक तिल का पेस्ट है. और जब आप उसकी पेस्ट बनाओ तो उसमें से ओल निकलता है. यह हम इसमें दो चमच डालेंगे. अगर आपके पास यह नहीं है तो आप बस थोड़े से तील को मिक्सी में पीस लेना. और अगर आपको ज़रूरत पड़े तो उसको पीस्टे समय उसमें तील का तील डालना. अब इसे हम अच्छे से फेटेंगे ताकि यह क्रीम जैसा हो जाए. और फिर उसमें एड़ करेंगे सॉल्ट. यहाँ पर बस इसे अच्छे से फेट ना. बस हमारा दूसरा डिपी हो गया राडी. है ना इतना आसान. अब हम बनाएंगे फलाफल. इसके लिए मैंने तीन कप छोले याने की चिकपीज रात को भीगो दिये थे. तो यहाँ पर चिकपीज को ओवरनाइट सोक करना है. और यहाँ पर हम यूज करेंगे पार्सले. जो धन्य जैसा ही दिखता है लेकिन इसकी फ्लेवर अलग होती है. फिर मैंने लिया है आदी अनियन. बड़ी है तो आदी अगर छोटी है तो पूरी यूज करना. और छे से साथ लहसुन की कलिया. अब हम एक अच्छे से फूल प्रोसेसन में थोड़ा थोड़ा चिकपीज डालेंगे और इसे अच्छे से पीसेंगे. यहां पर दियान रखना, पाणी का यूज करना है. अगर जरूरत पड़ी तो हम एक से दो चमच्छी पानी दालेंगे. अगर यह बीना पानी के पीस रहा है तो हम इसे पानी नहीं डालेंगे. फिर थोड़ी सी अन्यान डालेंगे और थोड़ा सा पास ले और गारलिक अब मुझे यहाँ पर पिसने में थोड़ा सा पानी डालने की जरूरत लग रही है तो मैं यहाँ पर सिप देड़् चमची पानी डालूँगी और फिर इससे हम पिसेंगे अगर बीच में जरूरत पड़े तो इसे एक दो बार चलाएंगे अब बस हम इसे एक मिनिट और पिसेंगे और फिर ये जब अर्मोस्ट हो जाए तब हम इसमें वन फोर्थ कप तिल डालेंगे यहाँ पर तिल मैंने लास्ट में इसलिए डाला है कि तिल को हमें पीसना नहीं है सिर्फ थोड़ा सा क्रश करना है तो हम इसे थोड़ी ही देर चलाएंगे और फिर ये डन इसे हमें दरदरा ही पीसना है इस तरह से तिल डालने से जब आप फलाफल को फ्राइ करोगे तो फ्राइ करते समय उसमें से तिल बहार नहीं आएंगे नहीं वो फूटेंगे अब हम इससे एक बॉल में निकाल देंगे देखे इस इतना दरदरा मैंने पीसा है फिर हम थोड़े और चिक पीस को पीसेंगे हम हर एक बेच में थोड़े से पास ले थोड़े से गारलिक और थोड़े से अन्यन डालेंगे ताकि इसकी पीसने में भी आसानी हो जाए अब इस बेच में मैं सारा नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक डाल देना और इसको पिषते समय भी अगर आपको पानी की जरूरत लगे तो ही डालना अधरवाइस उसमें पानी मट डालना इसे एक बार मिक्स करेंगे और फिर से पिषेंगे इसमें मुझे पानी की जरूरत नहीं लग रही इसलिए मैं पानी नहीं डाल रही हूँ अब हमारे फलाफल का मिक्सर रैडी हो गया अब हम उसमें लास्ट में डालेंगे काले मिर्च और फिर हम इसे मिक्स करेंगे काले मिर्च और पार्सले का यूज करने की वज़े से फलाफल डाइजेशन में इजी हो जाता है पार्सले बिल्कुल वैसा ही वर्क करता है जैसे हम बेसन के आटे में अजवाइन डालते है अब हम इसे थोड़ा सा हाथ में लेकर चेक करेंगे कि इसमें पानी तो ज्यादा नहीं है अभी तो इसकी पेटीज बन रही है लेकिन इसमें हमने अनियन डाला है और नमक डाला है तो पांचे मिनिट में अनियन पानी छोड़ देगी और इसमें से थोड़ा सा पानी निकलाएगा इसी वज़े से मैं इसमें थोड़ा सा बेसन डाल रही हूँ ओनली दो चमच मोईस्चर को सोक कर ले अब हम यहां एक प्लेट में कपड़ा बिचा कर रखेंगे और फलाफर उस पर रखेंगे यहां पर मैं आपको चार फलाफर के शेप दिखाऊंगी पहले तो हाप कोई भी टी स्पून ले या फिर टेबल स्पून ले उससे थोड़ा सा मिक्सर ले ले और ऐसे ही उससे फ्राइ कर ले यह हो गया एक शेप अगर आपके पास कोई ऐसा मोल्ड है तो उसमें फलाफर का मिक्सर रख कर आप उससे भी शेप्स बना सकते हो यह हो गया दुश्रा शेप और अब हम बनाएंगे तीसरा शेप थोड़ा सा फलाफर का मिक्सर हाथ में लेंगे और फिर उससे साइड में से और उपर से थोड़ा सा हलकी हाथों से टेप करकर हम उसकी पेटी जैसा बनाएंगे चोथा शेप बनाने के लिए हम थोड़ा सा ज्यादा मिक्सर लेंगे उसका एक पेड़ा बनाएंगे और उसको हम बीच में से हॉल बनाएंगे और एक डोनट जैसा शेप देंगे यहाँ पर ध्यान रखना हॉल आरपार होना चाहिए ताकि फ्राइ करते समय तेल निकल जाए और अब हम यहाँ पर सारे फलाफल को राउंड शिप में बना लेंगे और उसे फ्राइ करेंगे आप यहाँ पर दिये गए सारे टिप्स और सिक्रेट्स को यूज करना ताकि आप भी ऐसे ही परफेक्ट फलाफल बना सको अब हमने दूसरी तरफ ओईल को गरम करने के लिए रख दिया है हम ओईल को अच्छे से गरम करेंगे और जब हम उसमें फलाफल डाले तो ओईल बिकल ही गरम होना चाहिए और गैस की फलेम को हाई होना चाहिए दीरे से फलाफल डालेंगे ताकि छीटे ना उड़े और फिर फलाफल को उसमें डालने के बाद हम उसको बिलकुल भी टेच नहीं करेंगे जब तक कि उसमें हलका सा ब्राउन कलर ना आ जाए उसे हम ऐसे ही फ्राइ होने देंगे ये फलाफल एक बहुत ही अच्छी और प्रोटीन रीच रेसिपी है जिसे आप बच्चों को भी दे सकते हो बहुत ही हल्द है उसके साथ साथ आप उसके लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हो या फिर शाम के नास्ते में भी खार सकते हो अब यहाँ पर हलका ब्राउन कलर हो गया है तो हम गैस की फ्लेम को हम स्लो करेंगे और इसे पलट देंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे अब इसे हम बीच में एक बार ओल पलटेंगे और फिर इसे अच्छा ब्राउन कलर आने तक ट्राइ करेंगे और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिस उसे सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकोन भी आउन कर देना देखिए ओयल में बिल्कुल भी तील नहीं निकले है अब हमारे फलाफल रड़ी हो गया है हम इसे निकाल लेंगे अब हम बिल्कुल उसी तरह से सारे फलाफल को फ्राइ कर लेंगे यह फलाफल भी हमारे फ्राइ हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे इसे आप हमारे बनाए हुए दोनों डिप के साथ सौव कर सकते है यह बहुत ही अच्छे लगते है और हब हम बनाएंगे उसका रैप इसके लिए हम यहाँ पर एक पीटा ब्रेड लेंगे उस पर हमारा वाइट वाला डिप लगाएंगे जिसमें हमने तहीनी डाली है फिर उसमें फलाफल थोड़ा सा तोड़ के डालेंगे यहाँ पर मैं दो फलाफल डाल रही हूँ और फिल हमारी लाल वाली चत्मी इसे आप जितना भी डालना चाहो डाल सकते हो जितना भी spicy बनाना चाहो और फिल डालेंगे थोड़ा सा सालेड उपर से फिर से थोड़ी सी चटनी और हम इसका रेप बनाएंगे आप इसे डिनर या लंच में एंजोई कर सकते हो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीस वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना थैंक यू